नमस्कार दोस्तों, DMH foods में आप सभी का स्वागत है। You too can cook with doctor Meenakshi Haryani और आज हम बनाने जा रहे हैं peri peri thin and crispy dhoklas. तो आइए हम तैयारी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें ढोकले का बैटर तैयार करना है। बैटर के लिए हमें रवा, दही, बेसन, पानी और नमक मिला लेना है। सोडा हम अभी नहीं मिलाएंगे, इसे बाद में ही थोड़े-थोड़े पोर्शन में मिलाते जाएंगे। यहाँ पर रवा इस्तेमाल करना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि इससे ढोकले का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। जब आपका बैटर तैयार हो जाए तो इसे इमीडिएटली यूज़ न करें, 15 से 20 मिनट के लिए इसे ढककर साइड में रख दें। 15 से 20 मिनट के बाद एक छोटे कटोरे में थोड़ा बैटर लेके आप उसमें सोडा मिलाइए। सोडा हमें जैसे ही मिलाएंगे वैसे उसमें थोड़ी फ्लफीनेस आ जाएगी क्योंकि एयर बबल्स उठ चुके हैं। अब आप एक स्टीमर में पानी डालकर उसे गर्म करके उसकी स्टीम तैयार कीजिए। यहाँ मैंने राइस कुकर का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो नॉर्मल पतीले में भी बना सकते हैं। यहाँ पर एक प्लेट में थोड़ा सा तेल लगाकर उसे ग्रीस कर लीजिए। अब इसमें आपको थोड़ा सा बैटर डालकर उसे टैप करना है ताकि वो बैटर जो है वो अच्छे से पूरी प्लेट में फैल जाए। प्लेट का जो बेस है वो फ्लैट ही रहे। 3 से 4 मिनट में हमारा ढोकला स्टीम हो जाएगा। क्योंकि ये ढोकले इतने पतले हैं तो इन्हें समय नहीं लगता। अब आप 10 मिनट के लिए इस प्लेट को छोड़ दें ताकि वो ठंडी हो जाए और ये ढोकले आसानी से निकल जाएं। इसी तरीके से बाकी के ढोकले शीट्स को तैयार करके आप छोटे पीसेस में काट लीजिए। यहाँ काटने के लिए मैंने पिज़्ज़ा कटर का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो चाकू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एक कढ़ाई में थोड़ा तेल गरम करके उसमें राई के दाने, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता डालिए। हमारे कटे हुए ढोकले के पीसेस को भी डाल दीजिए। मीडियम हाई फ्लेम पर इन ढोकलास को क्रिस्पी होने दीजिए। एक साइड पर इनमें गोल्डन मार्क्स आ जाएंगे तो आप समझ जाइए कि ये क्रिस्पी हो चुके हैं। हल्के हाथों से इन्हें टॉस कीजिए। अब एक ट्रे में ट्रांसफ़र करके इन ढोकलास के ऊपर पेरी पेरी मसाला स्प्रिंकल कीजिए और हरे धनिया से गार्निश कीजिए। लीजिए, हमारे गर्मा गर्म peri peri thin and crispy dhoklas ready हैं। धन्यवाद।